हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास एक में एनसीईआरटी प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले भाग में प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर आठ तक के सभी प्रश्नों को हल करके वीडियो अपलोड कर दिया गया है। यदि उस भाग का वीडियो आप सभी विद्यार्थी नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। तो इस भाग में प्रश्न नंबर नौ से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो प्रश्न नंबर नौ है, किसी निकाय में दो आवेश, पहला आवेश का नाम क्या है, क्यू ए का मान क्या है, दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात कुलाम तथा क्यू बी का मान क्या है, माइनस दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात कुलाम क्रमशः दो बिंदुओं, पहला बिंदु ए का मान दिया गया zero comma zero comma minus एक दशमलव पाँच सेमी तथा बी का मान दिया गया zero comma zero comma plus जो है पंद्रह सेमी पर अवस्थित है। निकाय का कुल आवेश तथा वैद्युत द्विध्रुव क्या है। तो इसमें दो प्रश्न पूछा जा रहा है। अब इसको कैसे हल किया जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले हल, और हल लिखने के बाद से जो है यहाँ पर जो है अब एक सरल रेखा खींचेंगे। जैसे अब एक सरल रेखा में जो है यहाँ पर बीचों बीच में जो है एक मध्य बिंदु होता है। क्या होता है, मध्य बिंदु। अब यहाँ से ऊपर जाने पर धनात्मक होता है, नीचे जाने पर क्या होता है, ऋणात्मक होता है। और यहाँ पर मान क्या दिया गया, धनात्मक में जीरो कामा जीरो कामा क्या है, पंद्रह ऊपर प्लस हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा, जीरो कामा जो है यहाँ पंद्रह नहीं है, यहाँ पर जो है पंद्रह ही दिया गया है। यह जो मान दिया गया है पंद्रह है, एक दशमलव पाँच नहीं है, ध्यान दीजिएगा पंद्रह सेमी। अब यहाँ पे zero comma zero comma minus जो है पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ से जो है टोटल या ऊपर दूरी और नीचे टोटल दूरी कितनी दूरी पर है, और यहाँ पर एक आवेश है, इस आवेश का नाम रखा जाएगा। अब यह क्यू बी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, यह क्यू बी हो गया, और यह जो मान हो जाएगा इसको कहेंगे क्यू ए हो जाएगा। क्यू ए का मान कितना दिया गया है, तो क्यू ए का मान जो दिया गया है दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात कुलाम है। क्यू बी का मान दिया गया माइनस दो दशमलव जो है पाँच गुणे दस के पावर जो है दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात है। मतलब दो दशमलव पाँच यहाँ पर भी है, दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात यहाँ पर भी आवेश है। मतलब दोनों का आवेश बराबर है लेकिन विपरीत है, एक प्लस है एक क्या है माइनस है। तो यहाँ पर लिख लेंगे क्यू ए का मान क्या दिया गया है, तो क्यू ए का मान दिया गया है दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात कुलाम जो है दिया गया है। तो यह क्यू ए का मान हो गया। अब यहाँ लिखेंगे क्यू बी। अब क्यू बी का मान क्या दिया गया है, माइनस जो है दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात कुलाम दिया गया है। और दोनों आवेशों के बीच की दूरी, मतलब यहाँ से यहाँ तक के जो बीच की दूरी है, मतलब ए बिंदु है और यह बी बिंदु है, तो दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी कितना होगा, तो यहाँ लिखेंगे टू एल। टू एल का नाम क्या है, दोनों आवेशों के बीच की दूरी। अब दोनों आवेशों के बीच की दूरी मतलब हो जाएगा यहाँ से ऊपर जब जाएंगे तो यहाँ से टोटल यहाँ पर लिख लेंगे टू एल हो रहा है, तो यहाँ से यहाँ तो ऊपर पंद्रह और नीचे पंद्रह, तो क्या बनेगा यहाँ पर, और ये देखेंगे जीरो है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, तो यह प्लस पंद्रह ऊपर गया और नीचे माइनस पंद्रह, तो इसका मतलब पंद्रह प्लस पंद्रह टोटल जो दूरी हो जाएगा यह क्या बनेगा, तीस हो जाएगा। टोटल दूरी कितना है, तीस हो जाएगा। अब यह जो है टू एल के जगह पे जो है तीस रखा जाएगा। और ये जो मान दिया गया है सेमी में दिया गया है, ये यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह सेमी है और ये भी पंद्रह सेमी है, तो यहाँ पंद्रह सेमी लिख लेंगे। अगर चाहें इसको मीटर में बदलना है तो टू एल बराबर क्या हो जाएगा, तीस गुणे दस के पावर माइनस दो हो जाएगा, और यह किस में आ जाएगा, मीटर में आ जाएगा। तो सेमी को किस में बदला जाएगा, मीटर में बदला जाएगा। अब यहाँ पर कुल आवेश की गणना करना है, तो अब लिखेंगे यहाँ पर कुल आवेश। अब कुल आवेश का मतलब दोनों आवेश को क्या करेंगे, जोड़ लेंगे। अब यहाँ पर पहला लिख लेंगे, यहाँ पहला इसमें पूछा जाए कुल आवेश, तो Q बराबर क्या होगा, तो क्यू ए का मान प्लस और क्या करेंगे, क्यू बी का मान जोड़ लेंगे, तो कुल आवेश का मान निकल जाएगा। अब यहाँ लिखेंगे Q बराबर क्यू ए का मान क्या है, दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर जो है माइनस सात है, प्लस हो जाएगा क्यू बी का मान क्या है, माइनस दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात है। अब यहाँ लिखेंगे Q बराबर हो जाएगा दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात हो गया, माइनस हो जाएगा दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात होगा, मतलब प्लस माइनस मिलेगा तो क्या बनेगा, माइनस हो जाएगा। अब इसमें से इसको क्या करेंगे, घटा देंगे। जब घटाएंगे तो इसका मान क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, मतलब इसमें कुल आवेश जो होगा क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो क्यू कुल आवेश कैसे जीरो हुआ समझ में आ गया होगा। क्यू ए का मान रखा गया है और क्यू बी का मान रख करके हल कर दिया गया है, तो इसमें आवेश का मान क्या आ गया, जीरो आ गया है।
अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि वैद्युत द्विध्रुव क्या होगा, तो वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को यहाँ पे लिखेंगे, प्रश्न नंबर यहाँ दो लिख लेंगे। P बराबर जो है क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक हो जाएगा, मतलब P इसमें पूछा जा रहा है। अब P का सूत्र क्या होता है, तो एक आवेश, मतलब कोई एक आवेश ले लेंगे और दोनों आवेशों के बीच की दूरी के गुणनफल को क्या कहा जाता है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहा जाता है। मतलब अगर इसमें क्यू ए भी ले सकते हैं और क्यू बी भी ले सकते हैं, मतलब दोनों आवेशों में से कोई एक आवेश होगा और टू एल का नाम क्या है, दोनों आवेशों के बीच की दूरी है। अब यहाँ पे मान रखेंगे तो P बराबर होगा क्यू ए का मान कितना आया था, तो दो दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस सात आया था और टू एल का मान कितना आया था, तो ऊपर देख सकते हैं जो है टू एल का मान जो है तीस गुणे दस के पावर माइनस दो आया था। अब यहाँ लिखेंगे तीस गुणे दस के पावर माइनस दो हो जाएगा। अब इस जीरो से इसका दशमलव हट जाएगा तो और तीन का गुणा पच्चीस में करेंगे तो पच्चीस तिया क्या हो जाएगा, पचहत्तर हो जाएगा। तो यह हो जाएगा पचहत्तर गुणे दस के पावर माइनस दो और माइनस सात जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, माइनस नौ हो जाएगा। तो पचहत्तर गुणे दस के पावर माइनस नौ भी लिख सकते हैं या P बराबर लिख सकते हैं सात दशमलव पाँच गुणे दस के पावर जो है माइनस आठ हो जाएगा। और इसका मात्रक क्या हो जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे कुलाम और क्या होगा, कुलाम मीटर हो जाएगा। अब कुलाम कैसे, क्यू से कुलाम और यल का मतलब मीटर, इसलिए इसका मात्रक क्या बनेगा, कुलाम मीटर हो जाएगा। तो प्रश्न नंबर जो है नौ आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसमें दो प्रश्न थे, दोनों प्रश्न को जो है बारी बारी से इसको हल किया गया। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर दस। तो प्रश्न नंबर दस है, चार गुणे दस के पावर माइनस नौ कुलाम मीटर द्विध्रुव आघूर्ण का कोई वैद्युत द्विध्रुव पाँच गुणे दस के पावर चार न्यूटन कुलाम इनवर्स परिमाण के किसी एक समान वैद्युत क्षेत्र के दिशा से तीस अंश पर संरेखित है। द्विध्रुव पर कार्यरत बल आघूर्ण का परिमाण प्रकलित कीजिए। तो यहाँ पर जो मान दिया गया सबसे पहले उस मान को नोट करेंगे कि इस प्रश्न में कौन कौन सा मान दिया गया है। पहला मान जो दिया गया चार गुणे दस के पावर माइनस नौ कुलाम मीटर द्विध्रुव आघूर्ण। तो द्विध्रुव आघूर्ण को किससे दिखाते हैं, पी से दिखाते हैं और पी का मान कितना है, चार गुणे दस के पावर माइनस नौ है। इसका मात्रक क्या होता है, तो कुलाम मीटर होता है। यह किसका मान है, तो यह मान जो है पी का मान है। अब आगे यहाँ देखेंगे यह मान पाँच गुणे दस के पावर चार न्यूटन कुलाम जो दिया गया है वह वैद्युत क्षेत्र के तीव्रता का मान दिया गया है। इसे किससे दिखाते हैं, ई से प्रदर्शित करते हैं। तो ई बराबर पाँच गुणे दस के पावर क्या है, दस के पावर चार है और न्यूटन जो है कूलाम इनवर्स दिया गया है। और कोण कितना बना है तो लिखेंगे थीटा बराबर जो है तीस अंश का कोण बन रहा है, तीस अंश का कोण हो जाएगा। और यहाँ पर बल आघूर्ण, बल आघूर्ण किसे दिखाएंगे, टाउ से। टाउ बराबर जो है क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक हो जाएगा। मतलब इसमें टाउ बराबर जो है इसमें पूछा जा रहा है। तो P का मान दिया गया है और E का मान दिया गया है और थीटा का मान जो है प्रश्न में दिया गया है और टाउ बराबर पूछा जा रहा है। तो टाउ का नाम क्या है, बल युग्म आघूर्ण कहा जाता है। और बल युग्म आघूर्ण का सूत्र क्या होता है, तो यहाँ लिख लेंगे इसका सूत्र होता है टाउ बराबर होता है, यह थ्योरी में बताया गया था, सूत्र होता है पी ई क्या होता है, साइन थीटा होता है। यह किसका सूत्र है, तो बल युग्म आघूर्ण का सूत्र होता है। पी टाउ बराबर पी ई साइन थीटा होता है। अब इसमें मान को रख लेंगे तो टाउ बराबर हो जाएगा, पी का मान कितना है, तो पी का मान यहाँ रखेंगे चार गुणे दस के पावर माइनस नौ, यह किसका मान है, पी का मान है, गुणे कर लेंगे। अब ई का मान कितना है, तो ई का मान दिया गया पाँच गुणे दस के पावर चार, यह किसका मान है, ई का मान हो गया। अब यहाँ लिखेंगे साइन हो जाएगा, थीटा का मान कितना दिया गया, तो थीटा का मान तीस अंश दिया गया है। तो यहाँ पर P का मान, E का मान और थीटा का मान को क्या किया गया है, रख लिया गया है। अब यहाँ टाउ बराबर क्या होगा, पाँच में चार का गुणा करेंगे तो पाँच चौको बीस हो जाएगा, बीस हो गया। और यहाँ दस के पावर क्या बनेगा, चार में से नौ को घटा देंगे तो चार में से जब नौ घट जाएगा तो बचेगा यहाँ पर माइनस क्या होगा, पाँच हो जाएगा। और साइन तीस अंश, अब साइन तीस अंश त्रिकोणमिति में पढ़े होंगे, साइन तीस अंश का मान होता है एक बटा दो। तो बायोलॉजी वाले जो विद्यार्थी होते हैं वह क्लास दस में त्रिकोणमिति में पढ़े होंगे कि साइन तीस अंश का मान क्या होता है, एक बटा दो होता है। अब ये दो से जो है इसको काट देंगे, बीस को काट देंगे, कितने बार में जाएगा, दस बार में जाएगा। अब क्या बनेगा, टाउ बराबर हो जाएगा, अब यहाँ लिखेंगे दस गुणे दस के पावर माइनस क्या होगा, पाँच हो जाएगा। अब यहाँ दस के पावर यहाँ पे कितना है, एक है। अब एक घात में से पाँच घात को क्या करेंगे, घटा देंगे। जब एक घात में से पाँच घात घट जाएगा तो टाउ बराबर हो जाएगा दस के पावर जो है क्या बनेगा, माइनस चार हो जाएगा। और टाउ का मात्रक क्या होता है, तो टाउ का मात्रक होता है न्यूटन और क्या होता है, मीटर होता है। तो यह प्रश्न नंबर जो है दस जो है आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे इसको हल किया गया है। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में ज़रूर नोट कीजिए, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आज के इस वीडियो में प्रश्न नंबर नौ और प्रश्न नंबर दस को हल करके बताया गया। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।